C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। Adhyay-6, Tribhuj aur uske Gun. पृष्ठ एक सौ उनतालीस। छह दशमलव आठ, Samkon Tribhuj तथा Pythagoras Gun. ईसा से छठी शताब्दी पूर्व एक यूनानी दार्शनिक पाइथागोरस ने Samkon Tribhuj से संबंधित एक बहुत उपयोगी व महत्वपूर्ण गुण के बारे में पता लगाया, जिसे हम इस अनुभाग में बता रहे हैं। अतः इस गुण को उनके नाम से ही जाना जाता है। वास्तव में इस गुण का ज्ञान कुछ अन्य देशों के लोगों को भी था। भारतीय गणितज्ञ बौधायन ने भी इस गुण के समकक्ष एक गुण की जानकारी दी थी। अब हम Pythagoras Gun का विस्तार से अध्ययन करते हैं। Samkon Tribhuj में उसकी भुजाओं को विशेष नाम दिए जाते हैं। समकोण के सामने वाली भुजा को कर्ण कहते हैं। अन्य दो भुजाओं को Samkon Tribhuj के पाद यानी लेग्स कहते हैं। त्रिभुज ABC में आकृति छह दशमलव दो तीन शीर्ष B पर समकोण बना है, अतः AC इसका कर्ण है। AB तथा BC Samkon Tribhuj ABC के दो पाद हैं। आकृति छह दशमलव दो तीन। यहाँ एक Samkon Tribhuj ABC दिया है जिसमें कोण B बराबर नब्बे डिग्री है। किसी भी माप का एक Samkon Tribhuj लेकर उसके आठ प्रतिरूप बनाइए। उदाहरण के लिए एक Samkon Tribhuj लेते हैं जिसके कर्ण की माप A इकाई तथा उसके दो पादों की माप B इकाई तथा C इकाई है। आकृति छह दशमलव दो चार। आकृति छह दशमलव दो चार। यहाँ एक Samkon Tribhuj दिया है जिसका कर्ण का माप A है और दो पदों का माप B है। एक कागज पर एक समान माप वाले दो वर्ग बनाइए जिनकी भुजाओं की माप B जमा C के बराबर हो। अब अपने आठ त्रिभुजों में से चार त्रिभुजों को वर्ग A में तथा चार त्रिभुजों को वर्ग B में स्थापित कीजिए, जैसा कि निम्न आकृति में दिखाया गया है। आकृति छह दशमलव दो पाँच।
आकृति छह दशमलव दो पाँच। यहाँ दो वर्ग दिए गए हैं जो Samkon त्रिभुजों को जोड़कर बनाया गया है। पृष्ठ 140। आप जानते हैं कि दोनों वर्ग एक रूप हैं, यानी एक समान हैं, तथा रखे गए आठों त्रिभुज भी एक समान हैं। अतः वर्ग ए का अनाच्छादित क्षेत्रफल बराबर वर्ग बी का अनाच्छादित क्षेत्रफल अथवा वर्ग ए के भीतर वाले वर्ग का क्षेत्रफल बराबर वर्ग बी के भीतर दोनों अनाच्छादित वर्गों के क्षेत्रफल का योग, अर्थात ए वर्ग बराबर बी वर्ग जमा सी वर्ग। ये Pythagoras Gun है। इसे इस प्रकार कहा जा सकता है। एक Samkon Tribhuj में कर्ण पर बना वर्ग बराबर पादों पर बने दोनों वर्गों का योग। Pythagoras Gun Ganit में एक बहुत ही महत्वपूर्ण गुण है। आगे की कक्षाओं में इसे एक साध्य के रूप में विधि पूर्वक सिद्ध भी किया जाएगा। अभी आप इसके तात्पर्य को भली भांति समझ लें। इसके अनुसार किसी Samkon Tribhuj में कर्ण पर बने वर्ग का क्षेत्रफल दोनों पादों पर बने वर्गों के क्षेत्रफल के योग के बराबर होता है। एक वर्गाकार कागज लेकर उस पर एक Samkon Tribhuj बनाइए। इसकी भुजाओं पर वर्गों के क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए और इस साध्य की व्यावहारिक रूप से जांच कीजिए। आकृति छह दशमलव दो छह। आकृति छह दशमलव दो छह। यहाँ तीन वर्ग जिनका माप ए, बी और सी है, उनको मिलाकर एक Samkon Tribhuj बनाया गया है। यदि कोई त्रिभुज Samkon Tribhuj है, तब उस पर Pythagoras Gun प्रयुक्त होता है। अब यदि किसी त्रिभुज पर Pythagoras Gun सत्य है, तो क्या यह एक Samkon Tribhuj होगा? ऐसी समस्याओं को हम विलोम समस्याएं कहते हैं। हम इस बात का उत्तर देने का प्रयत्न करेंगे। अब हम दिखाएंगे कि यदि किसी त्रिभुज में कोई दो भुजाओं के वर्गों का योग तीसरी भुजा के वर्ग के बराबर है, तब वह एक Samkon Tribhuj होना चाहिए।
इन्हें कीजिए। एक, चार सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर तथा छह सेंटीमीटर लंबी भुजाओं वाले तीन वर्ग कागज़ से काटिए। इन तीनों वर्गों के तीन शीर्षों को मिलाते हुए इस प्रकार व्यवस्थित कर रखिए कि उनकी भुजाओं से एक त्रिभुज प्राप्त हो। आकृति छह दशमलव दो सात। इस प्रकार प्राप्त त्रिभुज को कागज़ पर चिन्हित कीजिए। इस त्रिभुज के तीनों कोणों को मापिए। आप देखेंगे कि इनमें कोई भी समकोण नहीं है। ध्यान दीजिए कि चार वर्ग जमा पाँच वर्ग छह वर्ग के बराबर नहीं है। पाँच वर्ग जमा छह वर्ग चार वर्ग के बराबर नहीं है तथा छह वर्ग जमा चार वर्ग पाँच वर्ग के बराबर नहीं है। आकृति छह दशमलव दो सात। यहाँ तीन वर्ग जिनका माप पाँच, छह और चार है, उनको मिलाकर एक त्रिभुज बनाया गया है। दो, उपर्युक्त प्रक्रिया को चार सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर तथा सात सेंटीमीटर भुजाओं वाले तीन वर्ग लेकर फिर दोहराइए। इस बार आपको एक अधिक कोण त्रिभुज प्राप्त होगा। यहाँ ध्यान दीजिए कि चार वर्ग जमा पाँच वर्ग सात वर्ग के बराबर नहीं है, इत्यादि। पृष्ठ 141। इस प्रक्रिया से पता चलता है कि Pythagoras Gun केवल तभी प्रयुक्त होता है जबकि त्रिभुज एक Samkon Tribhuj होगा। अतः हमें यह तथ्य प्राप्त होता है, यदि किसी त्रिभुज पर Pythagoras Gun प्रयुक्त होता है तभी वह एक Samkon Tribhuj होगा। उदाहरण पाँच। एक त्रिभुज की भुजाएँ तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर तथा पाँच सेंटीमीटर लंबी हैं। निर्धारित कीजिए कि क्या वह एक Samkon Tribhuj है। हल तीन वर्ग बराबर तीन गुणा तीन बराबर नौ, चार वर्ग बराबर चार गुणा चार बराबर सोलह, पाँच वर्ग बराबर पाँच गुणा पाँच बराबर पच्चीस। हम देखते हैं कि तीन वर्ग जमा चार वर्ग बराबर पाँच वर्ग, अतः यह त्रिभुज एक Samkon Tribhuj है। ध्यान दीजिए, किसी भी Samkon Tribhuj में कर्ण सबसे लंबी भुजा होती है। इस उदाहरण में पाँच सेंटीमीटर लंबी भुजा ही कर्ण है।
उदाहरण छह, Tribhuj ABC का C एक समकोण है। यदि AC बराबर पाँच सेंटीमीटर तथा BC बराबर बारह सेंटीमीटर है, तब AB की लंबाई ज्ञात कीजिए। हल, सहायता के लिए अनुमान से एक उपयुक्त आकृति बनाते हैं। आकृति छह दशमलव दो आठ। आकृति छह दशमलव दो आठ। यहाँ एक समकोण Tribhuj ABC दिया गया है, जिसमें AC बराबर पाँच सेंटीमीटर और BC बराबर बारह सेंटीमीटर है। Pythagoras Gun से AB वर्ग बराबर AC वर्ग जमा BC वर्ग बराबर पाँच वर्ग जमा बारह वर्ग बराबर पच्चीस जमा एक सौ चवालीस बराबर एक सौ उनहत्तर बराबर तेरह वर्ग, अर्थात AB वर्ग बराबर तेरह वर्ग। अतः AB बराबर तेरह है, अर्थात AB की लंबाई तेरह सेंटीमीटर है। ध्यान रखें, पूर्ण वर्ग संख्याएँ पहचानने के लिए आप अभाज्य गुणनखंड विधि प्रयोग में ला सकते हैं। प्रयास कीजिए। निम्न आकृति छह दशमलव दो तीन में अज्ञात लंबाई x ज्ञात कीजिए। आकृति छह दशमलव दो नौ। यहाँ छह Samkon Tribhuj दिए गए हैं। एक Tribhuj के माप हैं तीन, चार और x। दो Tribhuj के माप हैं छह, आठ और x। तीन Tribhuj के माप हैं आठ, पंद्रह और x। चार Tribhuj के माप हैं सात, चौबीस और x। पाँच Tribhuj के दो माप सैंतीस हैं, एक माप बारह और दूसरा x है। छह Tribhuj के माप हैं पाँच, बारह, तीन और x हैं। पृष्ठ एक सौ बयालीस। प्रश्नावली छह दशमलव पाँच। एक PQR एक Tribhuj है जिसका P एक समकोण है। यदि PQ बराबर 10 सेंटीमीटर तथा PR बराबर 24 सेंटीमीटर है, तब QR ज्ञात कीजिए। दो ABC एक Tribhuj है जिसका C एक समकोण है। यदि AB बराबर 25 सेंटीमीटर तथा AC बराबर 7 सेंटीमीटर है, तब BC ज्ञात कीजिए।
तीन, दीवार के सहारे उसके पैर कुछ दूरी पर टिकाकर पंद्रह मीटर लंबी एक सीढ़ी भूमि से बारह मीटर ऊंचाई पर स्थित खिड़की तक पहुँच जाती है। दीवार से सीढ़ी के पैर की दूरी ज्ञात कीजिए। यहाँ एक सीढ़ी दीवार के सहारे रखी गई है। सीढ़ी की लंबाई पंद्रह मीटर है और दीवार की ऊंचाई बारह मीटर है। चार, निम्नलिखित में भुजाओं के कौन से समूह एक Samkon Tribhuj बना सकते हैं? एक, दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर, छह दशमलव पाँच सेंटीमीटर, छह सेंटीमीटर। दो दो सेंटीमीटर दो सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर। तीन, एक दशमलव पाँच सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर, दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर। Samkon Tribhuj होने की स्थिति में उसके समकोण को भी पहचानिए। पाँच, एक पेड़ भूमि से पाँच मीटर की ऊंचाई पर टूट जाता है और उसका ऊपरी सिरा भूमि को उसके आधार से बारह मीटर की दूरी पर छूता है। पेड़ की पूरी ऊंचाई ज्ञात कीजिए। छह, Tribhuj पी क्यू आर में कोण Q बराबर 25 डिग्री तथा कोण R बराबर पैंसठ डिग्री है। निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है? एक, पी क्यू वर्ग जमा क्यू आर वर्ग बराबर आर पी वर्ग। दो, पी क्यू वर्ग जमा आर पी वर्ग बराबर क्यू आर वर्ग। तीन, आर पी वर्ग जमा क्यू आर वर्ग बराबर पी क्यू वर्ग। यहाँ एक Tribhuj पी क्यू आर दिया है। कोण Q बराबर 25 डिग्री और कोण R बराबर पैंसठ डिग्री है। सात, एक आयत की लंबाई 40 सेंटीमीटर है तथा उसका एक विकर्ण 41 सेंटीमीटर है। इसका परिमाप ज्ञात कीजिए। आठ, एक समचतुर्भुज के विकर्ण 16 सेंटीमीटर तथा 30 सेंटीमीटर हैं। इसका परिमाप ज्ञात कीजिए। पृष्ठ 143। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। एक, Tribhuj पी क्यू आर का कोण P एक समकोण है। इसकी सबसे लंबी भुजा कौन सी है? दो, Tribhuj ए बी सी का कोण B एक समकोण है। इसकी सबसे लंबी भुजा कौन सी है?
तीन, किसी Samkon Tribhuj में सबसे लंबी भुजा कौन सी होती है? चार, किसी आयत में विकर्ण पर बने वर्ग का क्षेत्रफल उसकी लंबाई तथा चौड़ाई पर बने वर्गों के क्षेत्रफल के योग के बराबर होता है। यह बौधायन का प्रमेय है। इसकी Pythagoras Gun से तुलना कीजिए। इन्हें कीजिए। ज्ञानवर्धक क्रियाकलाप। आकृतियों को जोड़ अथवा तोड़कर पाइथागोरस साध्य को अनेक विधियों से सिद्ध किया गया है। इन विधियों में से कुछ को एकत्रित कर उन्हें एक चार्ट बनाकर प्रस्तुत कीजिए। हमने क्या चर्चा की? एक एक त्रिभुज की तीन भुजाएँ तथा तीन कोण इसके छह अवयव कहलाते हैं। दो, किसी त्रिभुज के एक शीर्ष को उसके सम्मुख भुजा के मध्य बिंदु से मिलाने वाले रेखाखंड को उसकी एक Madhayika कहते हैं। एक त्रिभुज की तीन माध्यिकाएँ होती हैं। तीन, किसी त्रिभुज के एक शीर्ष से उसके सम्मुख भुजा पर खींचे गए लंब को त्रिभुज का एक Shirshlamb कहते हैं। एक त्रिभुज के तीन Shirshlamb होते हैं। चार, किसी त्रिभुज का Bahay kon किसी एक भुजा को एक ही ओर बढ़ाने पर बनता है। प्रत्येक शीर्ष पर एक भुजा को दो प्रकार से बढ़ाकर दो बाह्य कोण बनाए जा सकते हैं। पाँच, बाह्य कोण का एक गुण। त्रिभुज के बाह्य कोण की माप उसके दो सम्मुख Antah कोणों के योग के बराबर होती है। छह, त्रिभुज के कोणों के योग का गुण। एक त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। सात, एक त्रिभुज जिसकी प्रत्येक भुजा की माप समान हो, Sambahu Tribhuj कहलाता है। Sambahu Tribhuj का प्रत्येक कोण 60 डिग्री का होता है। आठ, एक त्रिभुज जिसकी कोई दो भुजाएँ माप में समान हों, Samdwibahu Tribhuj कहलाता है। Samdwibahu Tribhuj की असमान भुजा उसका आधार कहलाती है तथा आधार पर बने दोनों कोण एक दूसरे के बराबर होते हैं।
पृष्ठ 144। नौ। Tribhuj की भुजाओं से संबंधित गुण। एक, Tribhuj की कोई दो भुजाओं की मापों का योग तीसरी भुजा की माप से अधिक होता है। दो, Tribhuj की कोई दो भुजाओं की मापों का अंतर तीसरी भुजा की माप से कम होता है। ये दोनों गुण किसी Tribhuj की रचना की संभावना बताने में उपयोगी होते हैं, जबकि उसकी तीनों भुजाओं की माप दी हों। दस। Samkon Tribhuj में समकोण के सामने वाली भुजा कर्ण तथा अन्य दोनों भुजाएँ उसके पाद कहलाती हैं। ग्यारह। Pythagoras Gun. एक Samkon Tribhuj में कर्ण का वर्ग बराबर उसके पादों के वर्गों का योग। यदि एक Tribhuj Samkon Tribhuj नहीं है, तब यह गुण प्रयुक्त नहीं होता है। यह गुण इस बात को तय करने में उपयोगी होता है कि कोई दिया गया Tribhuj Samkon Tribhuj है या नहीं। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की Ganit की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश। वाचन स्वर गौरव मारवा। तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो। तकनीकी सहायक मयंक कुमार। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I T N C E R T New Delhi, Bharat.